बावन साल की उम्र में प्रियंका गांधी अपने जीवन का पहला चुनाव लड़ रही हैं। सीट चुनी है दक्षिण भारत के केरल राज्य की वायनाड। वही वायनाड, जहां से राहुल गांधी दो बार सांसद का चुनाव जीत चुके हैं। राहुल के रायबरेली सीट रखने और वायनाड छोड़ने के बाद प्रियंका की एंट्री चुनावी राजनीति में हो रही है। वैसे तो राजनीति में कदम रखने वाला हर कार्यकर्ता चुनावी राजनीति के जरिए संसद पहुंचने का सपना देखता है, लेकिन प्रियंका गांधी को यह मौका काफी देर से मिला है। हालांकि प्रियंका गांधी वायनाड से यूं ही नहीं उतर रही हैं। इसके पीछे गांधी परिवार की बड़ी रणनीति है। दरअसल प्रियंका गांधी राजनीति में सोनिया गांधी के प्रचार के जरिए जुड़ी। उसके बाद राहुल गांधी के चुनावी कार्यक्रम की पूरी कमान उनके पास आ गई। इसके बाद वो अमेठी और रायबरेली की कर्ता धर्ता बन गईं। मां और भाई दोनों के चुनाव की बागडोर उनके ही हाथ में रही। सोनिया की उम्र ढलने और राहुल गांधी के राष्ट्रीय फलक पर उभरने के दौरान प्रियंका गांधी पूरी तरह अमेठी और रायबरेली पर ध्यान केंद्रित कर चुनाव लड़वाती रहीं। प्रियंका गांधी को वायनाड से क्यों लड़वाया जा रहा है? तो इसके पीछे राहुल गांधी की उत्तर और दक्षिण की राजनीति को साधने की रणनीति है। राहुल गांधी ये मानते हैं कि जब अमेठी ने दगा दिया तब उनको सुदूर दक्षिण के वायनाड ने ही बचाया। वायनाड के लिए राहुल गांधी के मन में इज्जत इतनी बढ़ गई कि वायनाड छोड़ने का फैसला लेना उनके लिए काफी मुश्किल हो गया। उधर केरल और वायनाड के लोगों ने एक सुर में मांग की राहुल अगर वायनाड छोड़ रहे हैं तो गांधी परिवार के ही किसी सदस्य को यहां से चुनाव लड़ना चाहिए। स्वाभाविक है कि वो नाम प्रियंका का ही होता। वही हुआ। केरल और वायनाड ने 2019 और 2024 दोनों लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का जमकर साथ दिया। केरल के लोगों ने लोकसभा में सीटों से कांग्रेस की झोली भर दी। राहुल गांधी उस आधार को खोना नहीं चाहते, इसलिए भी प्रियंका गांधी को टिकट देना सियासी मजबूरी बन गई।